नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ पीआर। रिया सिन्हा आपके साथ है। इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं, पंचायत चुनाव की अधिसूचना जारी कर दी गई है। राज्य निर्वाचन आयोग ने फेज बाय फेज डिटेल में बताया है कि किस चरण में कितने प्रखंडों में चुनाव होना है। सबसे पहले 24 सितंबर से चुनाव शुरू होने वाले हैं, तो हम आपको शुरुआत से डिटेल में बताते हैं कि 24 सितंबर को पहले चरण में बिहार के 10 जिलों में वोटिंग होनी है। वो 10 जिले हैं, 12 प्रखंड में टोटल डिवाइड किए गए हैं। पहले चरण में कैमूर, रोहतास, गया, नवादा, औरंगाबाद, जहानाबाद और अरवल जिले में वोट डाले जाएंगे। वहीं 29 सितंबर जो कि दूसरा चरण है, वो 34 जिलों के 48 प्रखंडों में वोट डाले जाएंगे। 8 अक्टूबर को तीसरा चरण में 35 जिला के 50 प्रखंड में वोट डाले जाएंगे। पहले चरण में 10 जिलों के 12 प्रखंडों में चुनाव कराए जाएंगे, मैंने बताया। दूसरे चरण में 32 जिलों के 48 प्रखंड में, तीसरे चरण में 33 जिलों के 50 प्रखंड में, चौथे चरण में 36 जिलों के तिरपन एवं पांचवें चरण में 48 जिले के अंठावन प्रखंडों में चुनाव कराए जाने हैं। छठे चरण में सैंतीस जिलों के संतावन प्रखंडों में, सातवें में सैंतीस जिलों के तिरसठ प्रखंडों में व आठवें चरण में छत्तीस जिलों के पचपन प्रखंडों में मतदान होगा। नौवें चरण में तैंतीस जिलों के तिरपन प्रखंडों में चुनाव होगा। दसवें चरण में चौंतीस जिलों के तिरपन प्रखंडों में चुनाव और ग्यारहवें चरण का मतदान बाढ़ प्रभावित इलाकों में होगा। इसके तहत बीस जिलों के अड़तीस प्रखंडों में चुनाव कराने की तैयारी होगी। दो दशमलव पाँच नौ लाख से अधिक पदों पर चुनाव होना है और त्रिस्तरीय चुनाव इस बार कराया जा रहा है पंचायत चुनाव में। हमने आपको बाकी सारे डिटेल्स बताए। आगे आने वाले वीडियोस में हम आपको यह बताएंगे कि कितने कितने प्रखंड प्रथम चरण में आ रहे हैं विभिन्न जिलों के। जैसा कि हमने बताया कि फर्स्ट चरण में दस जिले जो है वो कवर किए जाएंगे, जिसमें केवल बारह प्रखंड हैं, लेकिन कई ऐसे चरण हैं जहां पर तिरसठ तिरसठ प्रखंड कवर किया जाएगा और यह बहुत ही चुनौतीपूर्ण होने वाला है। सातवां चरण सबसे मुश्किल है क्योंकि यहाँ सैंतीस जिलों में लगभग तिरसठ प्रखंड कवर किया जाना है। इसके अलावा आपको बता दें कि इस बार कुल दो लाख उनसठ हजार दो सौ साठ पदों पर निर्वाचन करवाया जाएगा, निर्वाचन होगा। इसमें मुखिया व सरपंच के लिए क्रमशः आठ हजार तीन सौ सतासी पद हैं और साथ ही साथ वार्ड सदस्य के लिए एक लाख चौदह हजार छह सौ सड़सठ पद हैं। पंचायत समिति के लिए ग्यारह हजार चार सौ इक्यानवे पद हैं और परिषद सदस्य के लिए ग्यारह सौ इकसठ एवं पंच के लिए एक लाख चौदह हजार छह सौ सड़सठ पद हैं। तो ये डिटेल्स हमने आपको बताए हैं। आगे और भी वीडियोस में हम और हमारे साथी आपको लगातार पंचायत चुनाव से रिलेटेड हर डिटेल पहुंचाएंगे। कितने प्रखंड में कहां-कहां चुनाव हो रहा है यह भी लगातार आपको बताते रहेंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही और भी खबरों के लिए बने रहे न्यूज़ पीआर के साथ।